सदर पुलिस थाना अंतर्गत एक चोरी का मामला उजागर हुआ है, जहां डकैती में लगभग एक लाख तीस हजार का माल बरामद कर मामले के आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। पकड़ा गया यह चोर लक्की उर्फ गुजर पबित गौरे उम्र 20 वर्ष नई बस्ती सदर निवासी बताया गया है, जो गिट्टी खदान की एक डकैती के मामले में पुलिस को वंचित था। सदर पुलिस की टीम थाना परिसर में गश्त कर रही थी। उसी दौरान उन्हें आरोपी लकी गौरे एक दुपहिया गाड़ी पर जाते हुए दिखाई पड़ा। जब पुलिस ने उसे रुकने का इशारा किया तो आरोपी ने वहां से भागने की कोशिश की, जिसे थोड़ी दूर जाकर ही पुलिस ने पकड़ लिया। जब उसके पास के गाड़ी के कागजात के बारे में पूछताछ की गई तो वो गाड़ी का कोई भी कागज नहीं दे पाया। उसे हिरासत में लेकर पुलिस थाने में लाकर पूछताछ की गई तो ये गाड़ी चोरी की निकली, जिसे सदर परिसर से ही आरोपी ने चुराया था। उसके पास से चोरी की एक और दुपहिया वाहन भी पुलिस ने बरामद की है। आरोपी ने कुछ दिन पहले ही अपने दो अन्य साथियों के साथ मिलकर गिट्टी खदान परिसर में एक और डकैती की वारदात को भी अंजाम दिया था। इस मामले में भी एक एप्पल कंपनी के मोबाइल फोन को आरोपी के पास से पुलिस ने बरामद किया है। इससे पहले भी आरोपी के खिलाफ चोरी, मारपीट जैसे कई गंभीर मामले भी दर्ज होने की जानकारी सामने आई है।
कुछ दिनों पहले पुलिस स्टेशन गिट्टी खदान यहाँ पर एक रॉबरी हुई थी, जिसमें लकी उर्फ गुज्जर पबित गौरे उम्र 20 साल नई बस्ती सदर, ऐसा उस ये आरोपी उसमें इन्वॉल्व था। काफ़ी दिनों से फरार चल रहा था। हमारी डीबी टीम है जिसके इंचार्ज पीएसआई कुणाल धुरट है। इनको पेट्रोलिंग के दौरान ये आरोपी मिला, तब उसको ताबे में लिया। तो उसने उस रॉबरी में जो मोबाइल वगैरह छीना था एप्पल कंपनी का, वो भी उससे रिकवर हो गया। उसके साथ ही पुलिस स्टेशन सदर यहाँ पर दो ऑफेंस रजिस्टर थे गाड़ी चोरी के, वो भी उससे रिकवर हो गए हैं। और गुने में जो गाड़ियाँ चोरी गई थी, गाड़ियाँ भी हमने बरामद कर ली हैं। आरोपी को हमने कोर्ट के सामने हाजिर किया है। आगे की आगे की कार्रवाई और इन्वेस्टिगेशन पीएसआई धुरट कर रहे हैं। आ, हाँ, रिकॉर्डेड आरोपी है। इसके पहले भी उसके ऊपर काफ़ी गुने दाखिल है, घर फोड़ी और चोरी के बॉडी ऑफेंस भी दाखिल है। और कुल मिलाकर मोबाइल और दो गाड़ियाँ ऐसे मिलाकर एक लाख तीस हज़ार का मुद्देमाल हमने उसकी तरफ से जब्त किया है।
INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।